Kanha Ko Okhli Se Bandhna. यशोदा मैया के हाथ में कान्हा का हाथ है। वो दूसरे हाथ से रस्सी ले उन्हें ओखली से बांधने का प्रयत्न कर रही है।
मैया मुझे छोड़ दो, मैया छोड़ दो, मैया मैंने कुछ नहीं किया।
वो ऐसा कहकर शोर मचा रहे हैं। यशोदा मैया का कान्हा को बांधते समय हाथ छूट जाता है। ये देखकर कान्हा मैया से हाथ छुड़ाकर भागने लगते हैं। कान्हा को भागते हुए देख यशोदा मैया आंगन में पड़ी लकड़ी उठाती हैं और कान्हा को कहती हैं, ठहर जा कान्हा, वरना तुझे बहुत मार पड़ेगी। ऐसा कहकर वो कान्हा के पीछे भाग रही हैं। बड़ा ही अद्भुत दृश्य है ये। मैया मन ही मन अपने लाडले की शरारतों को देखकर कहती हैं, कितना प्यारा है मेरा लाल, इसे दंड देने का सोचकर भी पीड़ा हो रही है। मैया कान्हा की शरारतों को देखकर खुश भी हो रही है और उसे दंड भी देना चाह रही है। कान्हा ठहर जा, मुझे ऐसे ना सता, तू एक बार मेरे हाथ आ जा, देख तुझे कैसे दंड देती हूँ मैं। कान्हा यशोदा मैया को घर के आंगन में, कभी घर के पिछवाड़े, कभी गाय के कोठे के आसपास घुमाते हैं। कान्हा के साथ-साथ अन्य पक्षी भी घूम रहे हैं। यशोदा मैया पक्षियों को साथ घूमते देख कहती हैं, अब तुम सब भी कान्हा के साथ मुझे सता रहे हो, आज तो तुम सब भी दंडित होगे। पक्षी असमंजस वाले भाव को लेकर कान्हा से कह रहे हैं,
आ, देखो कान्हा, मैया क्या कह रही है, मैया हमें भी दंड देंगी। आज मैया बहुत अधिक गुस्सा है, अपनी खैर है तो तुम सब भाग जाओ। अरे हम अपने कान्हा को छोड़कर कहीं नहीं जाएंगे। मैया दंड देती है तो वो हमें स्वीकार है, जैसी तुम सबकी इच्छा।
कान्हा फिर भागने लगते हैं। कान्हा के सभी साथी जो माखन चोरी करते हुए साथ थे, कान्हा को चोरी छिपे देख रहे हैं। एक सखा कान्हा को धीमी आवाज देते हुए कहता है, कान्हा क्षमा करना मित्र, मैया को भीतर आते देख भागना पड़ा।
हाँ, तुम सभी के लिए माखन मैं चुराऊं और तुम सब पकड़े जाने के डर से मुझे छोड़कर भाग जाओ।
अरे क्षमा करना कान्हा, अभी मैया ने हम सबको देख लिया तो हमें भी दंड देंगी। वो देख ले, इससे पहले हम सबको जाना होगा। हम सब तुम्हें बगीचे में मिलते हैं। सभी मित्र एक-एक करके गायब हो जाते हैं। कान्हा अपनी मैया को सताकर खुश हो रहे हैं और सभी पशु पक्षी कान्हा का साथ देकर खुश हो रहे हैं। आखिरकार मैया कान्हा को पकड़ लेती हैं। वो कान्हा के कान पकड़ती हैं।
अब तुम मेरे हाथ आ गए हो, देखो कैसे दंड देती हूँ तुम्हें। कान्हा मंद ही मंद मुस्कुरा रहे हैं और झूठ मूठ का रोना रोकर दिखा रहे हैं।
मैया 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 मुझे छोड़ दो मैया, मैंने माखन नहीं चुराया मैया। मेरे सभी सखा मुझे माखन चोरी करने के लिए उकसा रहे हैं। वो सभी तो भाग गए, मुझे फंसा गए।
मैया कान्हा को ओखली से बांधने के लिए आतुर है। अपने लाडले कान्हा को मैया से दंडित होते हुए देख सभी पक्षी बेचैन हो रहे हैं। गिलहरी इधर उधर दुम हिलाती भाग रही है। बंदर डाल डाल कूद रहे हैं। गाय के बछड़े कान्हा के आसपास मंडरा रहे हैं। बछड़ों को कान्हा के पास आते देख यशोदा मैया कहती है, अब तुम कान्हा के निकट ना आओ, वरना तुम्हें भी कान्हा के साथ बाँध दूँगी। आज मेरे और कान्हा के बीच कोई नहीं आएगा। बछड़े कान्हा के निकट जाकर धीमे बात कर रहे हैं। Kanhaiya, मैया कोई अवसर नहीं दे रही है आपके निकट आने का। गाय के बछड़ों को कान्हा जवाब देते हैं,
आज मैया को कोई भी नहीं रोक सकता है, इसलिए तुम दूर ही रहो, वरना तुम्हें भी दंड मिलेगा।
गाय के बछड़े यशोदा मैया के डर से अपना मुंह उतार कर दूर हट जाते हैं। मैया प्रयत्न कर थक जाती हैं, परंतु कान्हा को बांध नहीं पा रही हैं। जितनी भी रस्सी जोड़ती जाती है, रस्सी कम पड़ती जा रही है। कान्हा अपनी मैया का प्रयत्न देखकर मन ही मन मुस्कुरा रहे हैं। यशोदा मैया कान्हा से कहती हैं, कान्हा तुम अपनी शरारतें करना बंद करो। जानबूझकर पेट फुला रहे हो जिससे रस्सी कम पड़ती जा रही है। कान्हा को ओखली से ना बांध पाने का प्रयास कर माता परेशान हो जाती हैं। कान्हा का शोर सुनकर गोकुल की सभी सखियां कान्हा के घर के निकट इकट्ठा हो गई हैं। वो सभी यशोदा मैया से कह रही हैं,
अरे बहन यशोदा, हमारे कान्हा को दंड ना दो। कान्हा को तकलीफ में देख हमें पीड़ा हो रही है।
वो कान्हा को दंड ना देने की विनती कर रही हैं। सखियों को कान्हा को छोड़ने का आग्रह सुन यशोदा मैया उन्हें खूब खरी खोटी सुनाती हैं। अच्छा, प्रतिदिन मेरे कान्हा की शिकायत करती रहती हो। कान्हा किसी का माखन चुराता है तो किसी की दही चुराता है। इसे दंड दे रही हूँ तो कान्हा पर तरस आ रहा है तुम्हें। बड़ी चतुर हो तुम सब। कान्हा की बुराई भी करती हो और उसे दंड ना दो ऐसा भी चाह रही हो। मैं इसे दंड जरूर दूंगी ताकि ये शरारतें ना करे। यशोदा मैया के ऐसे कथन सुनकर सारी गोकुल की सखियों का चेहरा उतर जाता है और वो एक दूसरे से बात करती हैं।
अब मैं कभी कान्हा की शिकायत नहीं करूंगी।
अरे हाँ, कान्हा को पीड़ा में देखकर मुझे पीड़ा हो रही है। यशोदा मैया। <laughs> तुम सभी कान्हा की तरह चालाक हो। कान्हा के सामने ऐसे स्वांग ना करो।
अरे यशोदा, ऐसा ना कहो, हमारे कान्हा को दंड ना दो। वो शरारत करता है इसलिए हम शिकायत करते हैं, परंतु उसे पीड़ा में देख हमें पीड़ा हो रही है।
कान्हा मन ही मन स्वयं से बातें कर रहे हैं।
तुम सब गोपियां मैया से मेरी शिकायत करती रहती हो। तुम सबको मैं ऐसा मजा चखाऊंगा कि मेरी शिकायत करना भूल जाओगी।
मैया कई प्रयत्न करने के बाद भी कान्हा को रस्सी से बांध नहीं पाती हैं। तब वो कान्हा से कहती हैं, कान्हा मैं क्या करूं कि तुझे रस्सी से बांध सकूं? अब तू ही कुछ कर, मैं तो थक गई तुझे बांधते बांधते। यशोदा मैया का इतना कहते ही कान्हा हंस पड़ते हैं। वो मैया को पुकारते हैं,
मैया,
और स्वयं ही रस्सी से बंध जाते हैं। कान्हा को इतनी सरलता से बंधता देख मैया आश्चर्यचकित हो जाती है। अरे मैं कितना प्रयत्न कर रही थी तुम्हें बांधने का, और ये रस्सी अब कैसे पर्याप्त हो गई बताओ? तुम छलिए हो कान्हा, मुझे तंग करने के लिए तुम ऐसा कर रहे थे ना? नटखट कान्हा यशोदा मैया का प्यार से आंचल पकड़कर कहते हैं,
मैया मैं कहाँ तंग करता हूँ तुम्हें? मैं मुझे बंधने में या बांधने की क्या आवश्यकता है? मैं तो पहले से ही तुम्हारी ममता के बंधन में बंधा हुआ हूँ।
कान्हा के मुख से ऐसी बातें सुन मैया की आंखें नम हो जाती हैं। ओह मेरे लाल, तू ऐसी बड़ी बड़ी बातें कहाँ से सीखता है रे? मैया कान्हा को लल्ला लल्ला कहकर गले लगाने लगती हैं और रस्सी खोल देती हैं। <laughs> मेरे लल्ला, क्षमा करना मेरे लाल, जो मैं तुम्हें दंडित कर रही थी। यशोदा मैया के रस्सी खोल दिए जाने पर सभी सखियां खुशी से झूम उठती हैं। सभी गोपियां कोई कान्हा को गले लगा रही है तो कोई प्यार से चूम रही है, और यशोदा मैया अपने कान्हा पर बरसता प्यार देखकर बलैया ले रही है। सभी पशु पक्षी खुशी होकर पूरे आंगन में कूद रहे हैं।